वेल नमश्या दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की पोस्त मार्केट अनलसिस के अंदर में I hope आपने सुबह 9 बच के 15 मिट का सेशन मिस नहीं किया होगा और सुबह 9 बच के 15 मिट का एक दिन मुझे सेशन देगे देखिए एक दिन का सेशन तरफ मैं आपसे रिक्वर्स करता हूँ एक दिन आप आईए अपने दोस्तों को लेका है ये देखिए हम क्या अनलसिस करते हैं कैसी नलसिस करते हैं क्या डेवल्स आपको देते हैं आज बजार 200 पॉइंट गैप से गुला बहुत बहुत हुएंट क्राई था हार तरफ में की बजार चला जाएगा डाउजोंस बहुत बुर्दरे से कल रात को गिरा था नैस देख गिरा था और विवर ऐसक्पेक्टिंग की बजार उसको पे रियक्क करेगा करेगा और वहा आज सुबह की है इसको कुछ 800 लोग अभी तक देख चुके हैं बहुत है मेरा ले जितने भी लोग आते हैं फाइदा उठाते हैं इस सबसे अची बात है तो यहां पर इस वीडियो में मैंने बहुत ही क्लिए लाइव स्ट्रीमिंग थी लाइव के दौरा पूरा पूरा जा से डरे तो यह अब दरने दबा लाइव मैं किसी को डरने नहीं दोगा है तो सब्सक्राइब करता हूं जो रिकॉर्ट हो चुकी है उसमें मैंने नौ बच के बाइस मिट के आसपास पर आप सुनी द्यांट से लेट मी मांक देते हैं तो यह जो लेवल है हमारा इस दी मैक्सिमम रेस्टेंस रिसको रेट कर देते हैं तो इस विल बी आर रेस्टेंस तोडें इस इस पूर देए मैंने क्लिरली कह दिया कि इस देए रेस्टेंस फूर देगा सत्रह हजार पच्ट्र 17,075 तक जाना चाहिए सुनी आगे मैंने क्या आगा 15,075 तक पूल बैक पॉसिबल है पूल बैक पॉसिबल है क्योंकि ऑप्शन चेरिंग का डेटा बहुत लेली मुझे कह रहा था कि हाँ एक पूल बैक पॉसिबल है क्यों बजा जब गैप से खुलता है तो लोग अपनी पोजिशन काट रहे होते हैं कुछ हबड़ तबड़े पोजिशन ली जाती हैं है ना मार्केट के लाइफ प्राइस में पोजिशन ली जाती है तो ये लेवल जब तक आज क्रॉस नहीं होगा इसका आप देख सकते हैं और इस सपोर्ट के गाप से ब्रेकिया है तो इस सपोर्ट तक मार्केट वापस रिट्रेस करने के लिए आ सकती है यहां से एक सेलोफ साट हो सकता है तो दिस वेरी वेरी क्लियर पॉसिबिलिटी की मार्केट में इस लेवल 17,075 विल बेरी स्रॉंग लेवल तो यहां पे पूरा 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 डिपेंडेंट है तो इस प्रेशर बना हुआ है इसमें कोई शक नहीं है बट एक बार के लिए बदा 17,000 की उपर में 17,025 एं उसके बादे 17,075 इस के लिए टीवन एंटी टीटू अभी चले दोस्तों इस वीडियो का आप पूरा देख सकते हैं यह स पूरा 17,025 जहां पर समय है बहुत बिताया अगर आप देख सकते हैं I can mark these levels यह 17,025 का zone था जिसको market ने बड़ा मुश्किल से बार किया और यहाप एक sell भी आया था उसके बाद जब बजार ने cross किया तो आपको 17,075 के level आपको बजार में दिखाई दिए ऐसा क्यों पॉसि आप मुझसे ब्याद अच्छी analysis कर सकते हैं और मुझे खुशी होगी जब आप मुझसे जाद अच्छी analysis करेंगे क्योंकि बजार में इस तरह वोट आरेगा जिसके पास में टूल नहीं होंगे आपके आस training calculator है brilliant tool आपके आस option chain है second brilliant tool आपके चार्ट है उस चार्ट को read कर सकत है अभी के लिए देख लेते कल बजार कैसा रहेगा ताकि आपको ट्रे लेने में थोड़ी से सानी हो यह बिलकुल भी buying selling recommendations नहीं है इस अल purely purely my learning and I am sharing my learning for the education and learning purpose so that you can match these levels with your study and find out कि whether there's a possibility to take a trade in intraday or not and if you really want to have fun with me during the intraday आप नरडा नहीं चाहते हैं come and ask your friends to join the live sessions right ठीक है दोस्त तो अब live session में लोग आ रहे हैं पहले जब मैं live session morning में start किया था 20 लोग आए थे आज की rate में at a time 83 लोग वहां पे खड़े हुए थे उस session को 800 लोगों ने दिखा है तो this is a great achievement for all of you and for all of us thank you very much for showing that trust और अब बजार में क्या लग रहा है अब clear है 17,000 यह gap fill हो गया है यह gap fill हो गया रहा था यहां तक बजार को support लेना चाहिए देखे बजार इतना वोलेटाइल है इतना dependent है foreign markets के उपर में कुछ कह नहीं सकते हैं हर तरफ महेंगाई की बाते हैं inflation की बाते हैं बरते crude oil prices की बाते हैं तो यह सब चीजें बहुत ही ज़्यादा अलार्मी है तो यहां आज के maintain करता है तो हमें यहां पे सबसे पहले 17,100 यह gap जो हमें दिखाए देता है मैं फिद से gap को इसको उपर लेकर आज जाता हो ताकि आपको समझ में है कि यह एक gap फिल हमारा यह gap बचता है 17,120 के आसपास में 17,100 के आसपास में 17,120 के लेवल हैं यह क्रॉस होने के बात में then you'll get a jump around 17,162 यह 162,150 के आसपास का जो लेवल रहेगा this will be a very decider level यह बहुत ही strong रहेगा पूरे हफते के लिए decider रहने वाला है तो यहां पे अगर आपको call put options में गाम कर रहा है for example जैसे मैंने आपको गाता 17,000 17,075 तक बांगे आ सकता है और 16,900 के आसपास में हम बात कर रहे थे तो 16,900 की अगर हमने call ली होती तो हमें बहुत ही अच्छे पैसे आए होती देख लिए 17,900 के आसपास की अगर हमने call ली होती वही 9 बच के 20 मिनट की बात कर रहा हूं आप यह देख लीजेगा आपको कभी भी गलत view देने की कोशिश नहीं करूँ है तो आज की रिट में सेक वो शेर अगर 10 रुपे 20 रुपे शलता इंट्राटे में आप दिवाली मना रहे होते हैं आप खुश हो रहे होते हैं बहुत एक call option 380 रुपीज की क्यों फर्चेस नहीं कर सकते हैं जब आप कोई भी एक stock 380 रुपीज का फर्चेस कर सकते हैं आपको सिर्फ सस्ता ही क्यों तो महंगी ही मिलेंगी यहां से 380 रुपीज का प्रफिट है उसमें एक दिन के अंदर में एक लॉट के अंदर में बहुत एक लॉट की निफ्टी में अगर आप call option में काम करें तो आपको 3500 रुपीज आप कमा रहे हैं आपको एक दिन में इससे जारा क्या चाहिए बहुत बलब 70 रुपीज on investment of 380 रुपीज is huge, it is absolutely huge आप ROI निकाल के देखें मजा आ जाएगा तो आपको trade करना है सही लेवल के उपर में वहीं मैंने आपको कहा था कि bank nifty 36000 के उपर चलेगी तो हम शेयर हों के काम करने के लिए वही bank nifty को देखने ही कोशिश के तो 36000 के उपर में ब बजार से cross नहीं हो रहा था बिल्बकुल भी बजार से cross नहीं हो रहा था बजार यहीं यहीं खूम रहा था जब बलबादार यहां से resistance को break किया तो एक single candle चाहिए इसको cross करने के लिए एक single candle ऐसा ही होता है जो strong resistance होते हैं एक single बढ़िया volume के साथ में आपको मज़ा आता है gap खतम होते हैं और यह almost बजार ने यहां पर इस लेवल को touch कर दिया है और यह gap खतम एक gap खतम है यह दूसरा gap है कल का बजार देखना बहुत इंटरस्टिंग हो सकता है अगर यह maintain होते 37100 का लेवल एक सपोर्ट रहने माला है भी 36100 के सपोर्ट के साथ में bank nifty को करके रखते है है stop loss लेना पड़ेगा बजार बहुत वोलटाइल है तो यहां पर फ़े चांसिस का that bank nifty can retrace back to 36300 लेवल 400 लेवल इस ली तो कल का हम live market में देखेंगे कल कैसे गाम करना है कोन से लेवल बहुत ही important और interesting होने वाले हैं हनकी कल गाइज ETH है तो आप सभी को ETH मुबारक advance में सब्सक्राइद लगा रहा हूं और most probability कल मार्केट मन है और अगर कल मार्केट मन होता है तो फोर्थ को हम trade करने वाले हैं फोर्थ का मार्केट हम live market जोईन करेंगे नौश की अपनामेंट पे स्टेट यून आप भी आईए अपने दोस्तों को बिलाइए और ऐसे ही level analysis का लिए trade करते रही है और हाँ डरना मना है जहिन